Hello students, the question is convert the following. First part है benzene टू मेटानाइट्रोबेंजाल्डिहाइड। ये हमने क्या बनाया? Benzene. Benzene को किसमें कन्वर्ट करना है? मेटानाइट्रोबेंजाल्डिहाइड। बेंजाल्डिहाइड क्या होता है? Benzene पर सी एच ओ पार्ट। ये हमारा क्या है? बेंजाल्डिहाइड। अब हमें क्या लगाना है? मेटा पोजीशन पर NO2 group लगाना है। मेटा पोजीशन क्या होती है? जो भी ग्रुप लगाया उसके रिस्पेक्ट में थर्ड पोजीशन, ये फर्स्ट पोजीशन, ये सेकंड और ये थर्ड पोजीशन। तो हमने यहाँ क्या लगा दिया? NO2। तो देखो सबसे पहले मैं क्या करूंगी, Benzene को किस में कन्वर्ट कर लूंगी? टॉलविन में। तो टॉलविन के लिए Benzene से अगर मैं टॉलविन कन्वर्ट करती हूँ तो मुझे क्या पता होना चाहिए? Friedel Craft reaction. अब फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन इसमें मैं कौन सी लगाऊंगी? Friedel Craft alkylation. क्या होती है? C H three C L add कर दूं, किसकी प्रेजेंस में? A L C L three की प्रेजेंस में। तो Benzene पर क्या लग जाएगा? सी एच थ्री लग जाएगा। उसी को हम क्या बोलते हैं? टॉलविन। अब आगे क्या करूंगी मैं? सी एल टू ऐड करूंगी, किसकी प्रेजेंस में? लाइट की प्रेजेंस में। ये बेटा जी कौन सा मैकेनिज्म फॉलो करता है? फ्री, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। देखो सी एल और सी एल का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? सेम है। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है तो ये क्या होगा? एक इलेक्ट्रॉन इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा, होमोलाइटिक क्लीवेज हो जाएगा। तो क्या बनेगा? सी एल रेडिकल और सी एल रेडिकल। यहाँ पर कार्बन और हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी सेम है, ऑलमोस्ट क्या है? सेम। तो यहाँ से भी क्या होगा? बॉन्ड ब्रेक होगा, एक इलेक्ट्रॉन कार्बन की तरफ, एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन की तरफ। तो कार्बन पे फ्री रेडिकल जनरेट हो जाएगा और हाइड्रोजन पे फ्री रेडिकल जनरेट होगा। तो कार्बन फ्री रेडिकल और हाइड्रोजन फ्री रेडिकल, एक कार्बन का रेडिकल और एक सीएल रेडिकल कंबाइन हो जाएगा और एक हाइड्रोजन का रेडिकल और एक सीएल रेडिकल कंबाइन हो जाएगा। तो क्या बनेगा? C H two C L. अब फिर से क्या आएगा? H new C L two की प्रेजेंस में। तो देखो अभी क्या बन गया था हमारा? C H two C L. अब फिर मैं क्या ऐड करूंगी? सी एल टू लाइट की प्रेजेंस में। फिर से सेम मैकेनिज्म होगा, सी एल रेडिकल बनेगा, सी एल रेडिकल, यहां से सी रेडिकल बनेगा और एच रेडिकल कंबाइन करके क्या बना देगा? C H C L two. ये बन गया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे? हाइड्रोलिसिस करेंगे।
C H C L two benzene के ऊपर लगा, हाइड्रोलिसिस क्या ऐड करूंगी, एच टू ओ। अब एच टू कैसे टूटता है, एच प्लस और ओ एच नेगेटिव में, तो एक एच और एक सी एल निकल जाएगा, एच सी एल निकल जाएगा, तो क्या होगा, C H C L O H, फिर से एक मॉलिक्यूल वाटर का और ऐड करूंगी, फिर से क्या निकल जाएगा, एच सी एल निकल जाएगा। तो ये क्या बन गया, सी एच, उसके साथ दो ओ एच ग्रुप लग जाएंगे। अब यहाँ से क्या होगा, ये बॉन्ड, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ शिफ्ट होगी, तो यहाँ क्या बनेगा, सी डबल बॉन्ड ओ बनेगा। तो ये ओ एच वाला पार्ट क्या जाएगा, बाहर जाएगा, ओ एच और एच क्या निकल गया, वाटर निकल गया। तो यहाँ क्या बन गया, बेंजीएल्डी, बेंजाल्डिहाइड बन गया। अब आगे हमें क्या लगाना है, एनओ टू ग्रुप लगाना है, तो क्या ऐड कर दूंगी, H N O three plus H two S O four. ये जो सी एच ओ होता है ये क्या होता है, मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है, तो ये मेटा पोजीशन पर एन ओ टू को लगा देगा। फर्स्ट पार्ट हो गया। अब हम सेकंड पार्ट पर आते हैं। सेकंड पार्ट है bromobenzene to benzoic acid. Bromobenzene क्या होता है, Benzene पर बी आर, किसमें कन्वर्ट करना है, benzoic acid में। benzoic acid क्या होता है, Benzene पर सी ओ ओ एच ग्रुप। अब देखो Bromobenzene को किसमें कन्वर्ट करना है, benzoic acid में। तो सबसे पहले मैं क्या ऐड करूंगी, मैग्नीशियम मेटल ऐड करूंगी ब्रो-, Bromobenzene में। क्या बन गया ये, Benzene पर एम जी बी आर। इसके बाद क्या करूंगी, सी ओ टू ऐड कर दूंगी। देखो सी ओ टू को मैं ओपन करके लिख लेती हूँ, C double bond O, C double bond O. अब देखो कार्बन और ऑक्सीजन में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट कौन है, ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन क्या करेगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कार्बन से विड्रॉ कर लेगी। जब ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कार्बन से विड्रॉ करेगी तो ऑक्सीजन पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। कार्बन पे क्या चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। और यहाँ पर क्या होगा, ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, तो मैग्नीशियम क्या है, मेटल। मेटल क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है। अगर मेटल इलेक्ट्रॉन देता है तो मेटल पे क्या चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज।
इस वाले कार्बन पे क्या आ गया? पार्शियल नेगेटिव चार्ज। तो अब देखो पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज हमारे बन चुके हैं। पॉजिटिव नेगेटिव की तरफ जाएगा, नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ आएगा। तो ये ऑक्सीजन, ओ ऑक्सीजन पे क्या चार्ज है? नेगेटिव। ये नेगेटिव चार्ज किसके पास जाएगा? पॉजिटिव की तरफ, MgBr की तरफ। और जो ये यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है वो किस पे अटैक करेगा? कार्बन पॉजिटिव पे अटैक करेगा। तो क्या बन जाएगा? कार्बन पॉजिटिव पर ये वाला कार्बन नेगेटिव और यहाँ क्या लग जाएगा? MgBr। अब मैं क्या ऐड करूंगी? वाटर ऐड करूंगी। वाटर कैसे टूटता है? H प्लस और OH नेगेटिव में। अब फिर से यहाँ पर क्या है? मैग्नीशियम O के साथ जुड़ा हुआ है, मैग्नीशियम मेटल है, मेटल का काम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देना होता है, तो मैग्नीशियम पे तो पॉजिटिव चार्ज आएगा, ऑक्सीजन पे क्या चार्ज आएगा? नेगेटिव चार्ज। ये नेगेटिव चार्ज के पास कौन जाएगा? पॉजिटिव पार्ट H प्लस, और इस पॉजिटिव पार्ट के पास कौन आएगा? OH आएगा, OH नेगेटिव। तो क्या बन जाएगा? C डबल बॉन्ड O, इसके साथ O के साथ क्या आ जाएगा? H प्लस क्या एलिमिनेट हो जाएगा? Mg OH Br। तो ये क्या बन गया अपना? Benzoic acid. आई होप आप सभी को समझ आया होगा। Thank you.